स्वागत वहाँ पर किया गया है पूरी वैदिक परंपरा के साथ बाला के शक्राइब आम आधा यहनमा ओबिंदा यहनमा ओम् विस्ना यहनमा ओमाद। प्रिमिक्रमा जरमा ह। नेवस्च धी महें धी ओयो नफ्र जोदिया जो मा भोज्यो दीरस अमर्दंब्रम्ह पूर्फु भस्च वरो भिदया हाद ने उंगडे मुहोर्ते अत्रप्रदिव्यां जंबूद्वीबे भरत वर्जे भरत घंडे शकाप्चे मेरोर दिक्षण दिक्भागे श्रीरंगस्य उत्तर दिक्प्रदेशे गंगा गावेरियोर मज्य देशे सोभनस्थरे यागमंडवे समस्त देवता भगवत भागवत आचार्य सन्निधू अस्मिन्भर्दमान व्यवाहरीक चांद्रवानेना श्री प्रभवादि सट्चिसम्वत्षरा नाम्मज्ये श्री प्रभवनामसम्वत्षरे उत्तराजने सिजररुतव मागमाशे सुक्लभक्षे पंचम्याम सुभतिधव सिरवाशरे सुभवाशरे उत्तराभात्रनक्षत्रयुक्तायाम सुभयोक सुभगरन इष्णायाम अस्याम सुभतिधव अस्य स्री भगवतो देव देवोत्तमस्या स्री मतखिलांड गोटि ब्रह्मांड नायकस्या देव देवस्या जगत कुटिंबिना जगत रक्षणार धमवदीर नस्या स्री सीता लक्ष्वणानुमत समेथ स्री रामचंद्र स्वामिन अक्रपयां श्री मतवेदमार्ग प्रदिष्ठापना जारियानाम उभय वेदांत प्रवर्तका जारियानाम स्री मतपरमःध परिु राजका जारियानाम स्री स्री स्रेत्रतंडिचन स्री मन्नाराजन रामानुदियर स्वामि स्रीचरनानाम मंगनासाथन पूर्वगं विश्वसांच्यर्थं सर्वा मयनिपारनार्थं आजार्य सेवा कैंकर्यरूपेन संकल्पित अष्टोत तरसत दिव्यदेस प्रतिष्ठा प्रयुक्त स्रीमत भगब्ध रामान्जिस्वर्नमूर्थि प्रदिष्ठा भूर्वक श्रीमत भगब्ध रामान्जिस्वर्नमूर्थि प्रदिष्ठा भूर्वक श्रीमत भगब्ध रामान्जिस्वर्नमूर्थिस्पूर्थिकेंद्र सुभारंभमोच्वप्रयुक्त पंचत्रिम्स सहस्टर गुंडा हस्मग त्रे लक्ष्वी नराजन यागवारस्यार अस्या जमान अस्या कास्य पकोत्रो थ्मास्या अनुराधानक्षत्रे वृष्चिकराँ सुझातस्या नरेंद्र दामो दर्दास्मोडी नामधे यस्या सहकुडुम्भस्यजा शेमस्ताइर्य धैर्य वीर्य विजया भया युरारोग्या आईस्वर्य धरधान्य पुत्र भूत्राभि उर्च्यद्धं समस्त सन्मंगलाबाप्यर्धं इष्टकाम्यार्धपल सिद्यर्धं सर्वकार्येश विजया प्राप्यर्धं सार्वभूमाधिकार सिद्यर्धं संकल्पित एकान्धिक एककुंटास्मगा त्री विश्वक्षेरे स्याराधन कर्मा संपूर्णता सिद्यर्धं तकला देवता त्रप्त्यर्धं पूर्णा उदियो मंकरिष्ये ओ्रम्रस्वक्षेरे स्याराधनमों फद्री विश्वक्रोन आधन नखने अनलाधन जयन लिए कुछ इतनी फ्सनी दी किशकेरं नाधन मुर्णते क्ट्री विश्वक्ष भस्त्यर्धं त्रप्त्यर्धं जयकुत। कर दोन को दो दो कर दो ग्रच्ट नुकर्क। कर दो आपिस्ट रमेSo लेदेदे कि आप पीए ऑन्वाज करना हूं मुझाव कर्णा हूं हुझाव थार्क चुछर गड़ मनिक्षप्या स्वामिक अरफान गर्फान तंद्र निक्षिप्या आद्य कि घंष्या ऑ्म केणं भे रे दिती आपन अग्षात्वारी आफ़ कि व्राहर किस को आपे दा जवियर का व्रा beth-ड क्вед तानी भ प्रिछ आपगेर तने प्रांगे तर आपार के र दो यिंदा था, की प्रांगे तनेरा भ्रणम्य Κार्स्वाूं। है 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 इन सब दो है है तरह को चुछ है है लूग है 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 तरह को दो है है आ सबस्केर कर दो है कर दो उख कि बुपर इडियर एंव की बोगिवादार की बुपर आप लेपियर इन आप अभालिगहादा अभी टो आपक लगए इन आपलीड आपलीग की इस सवार्व सिंप ए फिडिला जो आपक लगए लॉग देटकत आप लेगे नप आप लेगेश विज्वट्थे रदावानिकी तामी धिमा जीकी रामाई जार शामी जार जीकी तव प्रतानास्ताप्र प्रताम्त्रयन उस्लाखंपाता कुछी धिर्ष्या गुंदेशे जये जिजंदेरी जजडने तपूर्या थार प्रतिष्या लूँ गजा यमिल बरिजोगा दिस्ट वारवा जल्दा सारदान बाता हम परोप शडिक नमस्दवार्ग परसाद नहीं प्षी लक्ति एन टेम्स आर नीम्ति आर्वितिंटनो्ग सारवा लूठा, अझ। गुराइस्वा, झुबूए श्राइस्वा, धी बदिगरः रहान अभाइ, मधरः विच्बूर। मह्या की के पूर भुबस्बस्बा, ओन देवालाम बहान रजादाल। आता स्पुर्ना इंदगाद्ध दिर्म्तरियार्ष इत्रियाय। यूरं सम्कुर्णता प्यादि सद्यों बंदे तमच्षितं मंत्रहिनं क्रियाहिनं भक्तिहिनं उतासना इद्युतंत मयादेव परिपूर्नंत अस्टुदे अनेरैहासं किलकदो होगेन भगमान सरपांपका अक्निस्थ स्रीमना राजना प्रियता इद्यक्षतोतकं विसुर आसनाध्यन्त पूर्नांतं हवनम्यन्मयाकर्दं द्रव्यहिनं क्रियाहिनं मंत्रहिनं भक्तिहं तत्सर्मंक्षम्यतां देवधिनं मामात्मसात्कुरु सुप्रित सुप्रसन्न अपरतो भवतु साष्टांगं प्रणम्या प्रवरमुच्यरेदु तप्राबेश्या उर्त्मगतं ज्यात्वा उर्स्तं भगवंतं महाकुंभे आवाहेद आवाहनादिसेंट्मुद्रा प्रतर सेथ परिस्तर अदेबा नुद्रा सेथ aman पुरुषोत्वा जरभा उपयुक्तकुसान सर्वानस्तेना दायास्तायुगे नुत्तरा ग्राने बद्नहाईत्वा वंकारम समुधिरैं आज्यवात्रे मूला नुद्र्बगर्ते मध्यान, सृच्यक्रान थाविधिक् जुह याद ओम्स्वा परिधिदेवान उध्वास येद्व श्रिधराजनमा एगरीवायन वन्सिंवाजनमा इधास्थानमुद्वास यामीं वर्द्वय आख मुट्वे डीच चान्दिसे वाश्यों आत्मा ऐख तरी चान्दिसे वासदेव ओमार्च याधान् आहल द्रेancyन के तरैंद आरे जंक सीयों एकले। أوłę마 chilli मार्चि यथा थी अाद ब्रह्मान वाद सय थोंकम अप्णु जार्मक हस्थानवंद्वास है ओम्याथक्निया दरॉस्तेख्यार माध्मान। क्लाल गरे DF Championship Lisha Security verd Am restoration method tenthाना व्योम्यड़ि ऑफ देप को राता है यम्यान सक्षान ए है जट अवर फ्रस्टनें व्रस्ट्राइब अजस्ट नग्रभीर रस्टो मेन पंच तरसे नमा यमित अ मतेना जगरेन रख्षा तास पिनासां तासामे संदा शजगम समय दे अ रेक्ष्षगम संदा द्वाद यनासां तंदन मेश अंदा कुम तो देकम समय दे कांटी संदी संदी प्रहत्सामक्षत अप्रत्ष्णियं दृस्टब अजस्विता मुक्राविर अंद्स्टो मेन अपंदान सेना मत्यामितम वातेना सगरेन रख्षा प्रहत्सामक्षत अप्रत्ष्णियं दृस्टब अजस्विता मुक्राविर अंद्स्टो मेन अपंदान सेना मत्यामितम वातेना सगरेन रख्षा अजस्टब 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 ओम्मानोहिकुम्सिज्जातवेदोगामस्वंपुरुषण्यकतु अभेफ्रतक्नादी पाइकना होतु। मापरेपातया सम्राजिंच विराजिंच भिस्रेर याजनोग्रे लक्ष्मेरास्ट्रस्यया मुखेतया मासकुम्सुरु जामसु बोल्विष्वक्सेन भगबानेगी एज्ञा भगबानेगी ओम यज्ञेन यज्ञमय जंद देवास्थानि धर्मानि प्रधमान्यासन्न तेहना गम्म हिमानस्थ जंते जत्रपूर्वे साथ्यासन्ति देवाः खर भगबानेगी आत्मानं पुनते सदा तेन सहस्रधारेना प्रावमान्य पुनंतुमा प्राजापध्यं पवित्रं स्टोध्यामगं हिरन्मयं तेन प्रम्ह विदोवयं पूतं प्रम्ह पुनेमह इंड्रसुनेति सहमापुनातु सोमस्त्वस्यावरुनस्अमीच्या यमोराजा प्रवरुनाभिफुनातुमा जातवेदा मौर्यजंचापुना अपवित्र पवित्रो वासर्वावस्थांगतो विवा यस्मरेत पुंदरीकाक्षंसबाख्या भ्यंतरसुचिह All Delhi पा्राथ्यम प्रत्यaran ट्रुक्त क्षै अर्मेंडं लियक्तव्ध्य posición स्प्राथ्यम य्वाद्यम इस्वकाड्यम बलावंतं प्रफुद्वंतमे वराजाधि पतिर्भभोवा संगेजनागाश्वपतिर् नरान सुमंगल्यं सददं देर्धमाजोह। भवतिषदायो पुरुससे देंद्रिया आयस्ये बेंद्रिजे प्रदितिस्थादी स्रेर्वर्यस्वमायुस्यमारोग्यमाविधाच्योभामानम्महियते धान्यम्धनंपशुम्पहुपुत्रलाभं स्दसंवत्सरंदेर्खमायोह। सतन्जीवचरदो वर्थमान इत्या विनिकमा भवतिषदमिधिषदम्धी इर्धमायोह। अवाण्यमानन्हांके दुरुससामेत्यक्रे भागंदेवे भ्योवितधात्याजन् प्रचेंद्रमास्तिरति इर्धमायोह। अवाण्यमानन्हां अवाण्यमानन्हां इस्टिशाललो विश्वक्सेने इस्टि पूर्णाहुति कार्यकरमां पूर्था इंदी पुडू। मना लक्ष्मीनारा इन सहस्रकुनात्मका याग कार्यकरमनलो मुडवनाटी सायंकारपो हवन कार्यकरमनलो जिए पूर्णाहुति कार्यकरमाननी मननन् फोगम्सम स्वासुर्याईदम, ओम्पुर्वल्वस्वासृ्ड़दम प्रणापदधगिटम ओमदेन्वमक्गोस्थाःः अनुमदेन्वमक्गोस्थाः, सलस्वादेन्वमक्गोस्थाःःः देव latvita pr Vladimir pranana yimyaja ओम पूर्वोक्ते वंगुन विशेशन विशिष्चाया वस्याम्शुभधिधौ इधा संकल्पित हवनकर्मने पंचसूक्त हवनंकरिष्के इधिसंकल्प्ला ओम अधिदेनमन्यस्वा अनमधेनमन्यस्वा सरस्वदेनमन्यस्वा देधदिधा रदुवा चिननांडुसूक्ते नसोडशा हुदानुः ओम सहस्तसिर्शा पुरुषा सहस्राक्षा सहस्रपातम सभो मिष्पतो भृत्वा अध्यरिष्धत्षा धुलक्यस्लाहा पुरुषा एवे जगं सर्वं यत्वोत अच्च भव्यं उता प्रतन पाच्ये जानाः यतन्यनादिरो अधिस्वा तो बिल्कुल आपने देखा कि प्रधान मंत्री सीरी राम नगर में सबसे पहले यग्यशाला में प्रधान मंत्री पहुंचे और वहाँ पर यग्यशाला के संदर्व में हमारे दर्शकों को बताईए क्या कुछ वहाँ पर किस तरह से इसका निर्माण किया गया है क्या कुछ इसकी विशेष्टा है कर यहां की परंपरा है कि कभी कोई लिवांकार किया जाता है मंदर की सभातिना किया जाते तो विश然后 чे न dialogue अब भी प्रदान मंत्री जी ने जो पूजन किया वो विश्ट तेना इस्ती का उन्होंने पारिक्रम किया यहां पर 143 सालाओं में 114 यह जजुस्थान किये जा रहे हैं और 1035 होमकुंड बनाए गए हैं एग ऐसकता हैं यह पूराँ सोज्थे परमानुजदि जो पहुच चुक logar हे जहांपर लो शो नो कर आपने विश्ट है और मिश्ट आद वाद के प्रवर्त्ट है रामानुजाचारे जी रहे जिन्होंने शंकर के अद्वाइट वेदान से आगे विशिश्चा अद्वाइट के इस्थापना की और इस्तों में प्रधान मंत्री नरेज मरमोदी पहुच चुके हैं श्राम नगर इस्थित इस दिब्धाम पर जहांपर 216 फिट उची प्रतिवाँ बनाई गई है और आपसे कुछी छड़ोबाद इसका लोकार पड़ होगा समूची राष्ट के लिए समूची मानोता के लिए और इससे पहले प्रधान मंत्री ने यग्यशाला में पहुचके जो हमारी परंपरा है और दक्षर भारत के मंदरों की जो परंपरा है ति विश्वक तेना इसकी यानि वैकुल्ट धाम के जो प्रहरी है उनकी आराधना के बाद ही कोई मंगल कारे शुरू किया जाता है इस पर प्रधान मंत्री नरें नर्मोदी का स्वागत कर रहे हैं और साथी साथ जो इस संपरदाय के रामानुजा आश्रम के चिन्ना जीयर स्वामी हैं वो भी प्रधान मंत्री नरें नर्मोदी के साथ हैं इसके पहले या ग्यशाला में उन्होंने विश्वक सेना इस ती मुर्ध के अभिवादन की वह दिक मंतरोचार के भीश में अभिवादन करने के बाद में को नहीं है ना है यहा पर प्रदान मंतरी नरेंडर मुधी का स्वागत अभिवनेन के यहां उपस्थित लोगों के साथ. चिन्ना जीएर स्वामी इस मूर्ति के प्रलेता रहें। संकल्पना उन्होंने साकार की. Statue of Equality इसे कहा जाता है. समता की मूर्थी इसे कही जाती है. समता की मूर्थी इसलिए कही जाती है कि जो सनातन संस्कृति का ममत्तो और समत्तो का सिधान्त है उसकी अभीव्यक्ति यहां पर की गई है रामानुजाचार एक ऐसे संत और समास्तुधारक रहे जिन्होंने इस पूरे उत्तर और दक्षण के भेद को तो मिटाया ही सनातन संस्कृति को भी शिखर पर पहुचाया प्रधानमंत्री नरेंद् स्थल पर शिर्याम नगरिस्थित हैदराबास से तक्रीबन 40 किलो मीटर दूर जीवा आश्रम के नजदीक और यह परिसर तक्रीबन 200 एकड़ में है और यह मुख्य मंदिर है यह 45 एकड़क शेतर में पहुच बना हुआ है प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी समय मंदिर की त इसे सनातन संस्कृती के पुरोधा और महापुरुष के लिए जिन्होंने समाज के सभी वर्गों को वर्ण, संप्रदाय, जाति, रूडियां सभी को तोड़ते हुए भगवान और भक्त के बीच के सभी अवरोधों को हटाते हुए समानता के सिध्धानत का प्रतिपादन क आज से 1000 साल पहले, श्री रामानुजा चारे जी की अगर बात करें, तो ऐसे रक्षर भारत के संत और महान समास्तुधारक जिन्होंने शंकर के अद्वईत सिध्धानत से आगे वढ़कर विशिष्टा अद्वईत सिध्धानत का प्रतिपादन किया, इस समता की मूर्त देशम का वलोकन कर रहे हैं, ये 108 दिववदेशम भगवान विश्ञु के ऐसे स्थान हैं जो कि देश भर में अलग-अलग स्थानों पर हैं और ये संकल्पना चिन्ना जीयर स्वामी की थी कि सभी विश्णु भगवान के जितने स्थान हैं उन स्थानों को एक जगह पर सम कि दिव्यवस्थान है जहां पर भगवान विश्णुग अलग अलग रूप में हैं यहां पर शेशनाद रक्षा करते हुए भगवान विश्णुग αपचिर सागर की सैया में हैं लेटे हुई मुद्रा में है और इस मूर्तिक को अलग अलग ग्रूपों में दक्षन भारत के अलग अलग स्थानों पर भगवान विश्वा के वह है स्थानों पर इसकी अस्थापना की गई है तो इस समय चिन्ना जीर स्वामी और प्रधान मंतरी नरेंद्र बोधी उन स्थानों का भ्रमण कर रहे हैं जो की 108 दिव्व स्थान है और इन बद्रीनाथ अगर दक्षण का है तो इन्हीं दिव्वस्थानों में अयुध्या को भी समाहित किया गया है यहां एक तरह से आप देख सकते हैं कि जो श्री रंगम जो विश्लु मंदिर है उरायूर का जो विश्लु मंदिर है प्रधान मंत्री दरेंद्र मोधी उसका आवलो भगवान विश्लु के अलग-अलग रूपों को इन मंदिरों में स्थापित किया गया है उन मंदिरों की संकल्पना को एक ही स्थान पर प्रस्तुत कर देने की कोशिश की गई है और इन सभी 108 शेत्रों को 108 दिव्य देशम कहा जाता है शिरंगम विश्लु मंदिर शेष्ण का जो मंदिर है इन सब मंदिरों को यहाँ पर स्थापित किया गया है और इस मंदिर के जो दिव्य प्रतिमा है 216 फीट उची उसके चारों तरफ जो परिक्रमा मार्ग सद्रिश है ये सभी 108 मंदिर है इन सभी 108 मंदिरों में भगवान विश्लु की प्रतिमाएं लगी रूप में एक ही स्थान पर पहुचकर यहाँ पर शद्धाल विश्लु के सभी रूपों का दर्शन कर सकते हैं क्योंकि देश भर में फैले हुए इन 108 स्थानों पर अलग-अलग जाकर दर्शन करना सब के लिए संभो नहीं होता है तो सब को एक स्थान पर उसी रूप में स जिनको जाता है रामानुज आचारे संप्रदाय के जो विशिष्ट मतावलंबियों में आचारे के रूप में हैं रामानुज आश्वरम के जो शीर से पताधिकारी हैं वो इस समय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ हैं और इस पूरे 108 दिव्व देशम के मर्म को प् फोare 7 वलुवर का जो मंदिर है और साथी साथ श्री पल्लायूज यूर का जो मंदिर है यह सारे एक क्रम में मंदिर बने हुए हैं और जैसा की मैं बताया कि बेहत अच्छे दक्षन भारती शैली में बने हुए इन मंदिरों में उन प्रतिमाओं को स्थापित किया गया है उसी रूप में स्थापित किया गया है जिस रूप में मूल रूप में प्रतिमा स्थापित है इन दिव विश्रो स्थानम पर और इस समय प्रधान मंतरी नरे मूर्ति के रूप में अगर इन स्थानों की बात करें तो यहां पर भगवान बद्रिनाथ के धाम को भी स्थापित किया गया है यहां अयुध्या धाम को भी स्थापित किया गया है साथी साथ भगवान वेंकटेश्वर के तिरुपति मालाजी का जो मंदिर है उसको भी यहां और कोई भी वैश्णों या कोई भी सनातन धर्म का मतावलं भी यहांपर पहुँचता है, तो वह इन 108 मंदिरों का भ्रहमण करके, भगवान के उन सभी रूपों का दृर्शन कर सकता है, जो देश के अलग-अलग हिस्सों में, दक्षन भारत के अलग-अलग हिस्सों में, उत 216 फीट उची रामानुजाचारे जी की प्रतिमा बनी हुई है और इस दिवभव प्रतिमा का आज लोकारपन राश्ट को समरपन और समूचे मानो जाती को समरपित करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी इससे पहले हमने देखा कि यग्यशाला में पहुचकर प्रधानम का हित देखें यानि कि खेत्र का हित देखें समाज का हित देखें और अगर देखें तो सारोभामिक रूप से राश्ट के हित देखने का राश्ट के हित साधन करने का जो पुनीत कारे मिला हुआ है प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी का को तो उसी संकलपना को साकार करते वे वयम राष्टे जाग्रियाम पुरोहिता और उसी संकलपना को साकार करते ही वे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी इस समय अग्रिसर हैं मुख्य मूर्ति स्थल्प की तरफ जहां पर इस मूर्ति की का अनावरन करेंगे राष्ट को लोकारपन करेंगे और राष्ट को सबर्पित करेंगे सनातन संस्कृति की हमारी परंपरा रही है जिसमें हम कहते हैं कि हम साथ साथ रहें साथ साथ तप करें साथ साथ हम राष्ट निर्माण करें प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी का जो विजन है जो उनकी दूरद्रिष्टी है उसकी अनुसार उन्होंने कहा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास और जब ये फली भूत होता है तभी राष्ट निर्माण होता है प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी और चिन्ना जीयर स्वामी और साथी साथ मंदिर से संबध अन्न पदा अधिकारी इस समय अग्रसर हैं मुख्य मूर्ती स्थल की तरफ जहाँ पर आज समता की मूर्ति का अनावरण होगा, समता की मूर्ति का लोकारपण होगा और साथी साथ देश को और समूचे विश्व को और मानोता को एक नए आध्यात्मिक केंदर के रूप में प्रधान करेंगे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी क्योंकि वैश्व परंपरा की अगर बात करें तो वैश्व परंपरा में संत रामानुजाचारे ने सबसे पहले आस से 1000 साल पहले, 1017 में उनका आविरभाव हुआ और 1137 में उनका महाप्रयाण हुआ इस 120 वर्ष के जिंदगी में, 120 वर्ष के जीवनकाल में उन्होंने समाज की सभी रूडियों पर प्रहार करने का कारे किया और समभाव का मंतर उन्होंने दिया, समत्त और मंत्त का जो मंतर है सनातन संस्कृती का, उसको उन्होंने स्थापित किया और प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी इस समय आप देख सकते हैं कि कितना बेहत विहंगम दृष्य था, अनेक अनेक मंदिरों के जो गोपुर थे, मंदिर के जो स्थान थे, वो पूरे के पूरे इस मूर्थी के चारों तरफ 108 रूपों में उनको सापित किया गया है, जो कि इ पर पहुच कर आराधना करेंगे और साथी साथ अनावरन करेंगे इस भगवान तामानुजाचारे जो कि वैश्रो धर्म के महानसंत, समासुधारक और विशिश्राद्वाइत के प्रवर्तक रहें, उनकी विराट व्यक्तित्त, विराट कृतित्त के मुताबिक विराट प् सजाया गया है और इस पूरे परिसर को अगर आप देखें तो लाखो फूलों की प्रजातियां से इसे सुसजित किया गया है और ये पूरा परिसर जो आप देख रहे हैं ये पूरा कॉरिडोर चारों तरफ अगर देखें तो 108 मंदिर बने हुए हैं, 108 दिव्वेदेशम ब अगर देखें तो ये देहत नवीन जो टेकनोलोजी है, जो तकनीक है, अध्येतन तकनीक और हमारी आध्यात्मिक शक्ति, दो-डों का सम्मिश्र और इस अध्यतन शक्तिय और आध्यात्मिक शक्ति की जो बात प्रधानमंत्री करते हैं जो प्रधानमंत्री जब कहते हैं कि हम शिर पुरातन और शिर नूतन नव नूतन और शिर पुरातन इन सभी चीजों को वईज्यानिक दृष्टिकोर से और तार्किक दृष्टिकोर से उनकी स्थापना करते हुए एक समग्र समावेशी समाज का निर्माल करें और वही उनके सिध्धानतों में भी दिखता है जब वो कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास और यहाँ पर आज एक संकल्पना मूर्त रूप होती दिख रही है तब जब कि यहाँ पर वैश्वो धर्म के महान संत, समाज सुधारक, विशिष्टा द्वाईत वाद के प्रवर्तक, रामानुजाचार के विराट मूर्तिका, विराट व्रतित्यों क्रित्यों को जली देते हुए विराट मूर्तिकाज अनावरन करने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोल्वी अग्रसर हैं विशिष्टा द्वाईत की अगर बात करें तो भगवान शंकर ने जब कहा अहम ब्रामास में, भगवान शंकर ने जब कहा तत्वम अस्यानि की वह तुम हो जब भगवान शंकर ने तादात्म की बात की जब भगवान शंकर ने ब्रह्मात्मई की की बात की तो समाज का एक ऐसा भी भगत तोवर्ग था जो की वो तादात्म इसलिए नहीं स्थापित कर पाया कि वो अपने को ब्रह्मसद्रिश नहीं मान सकता था भगवान शंकर के सिध्धान्त से आगे अद्वाइत के ही सिध्धान्त को विशिष्ट करते हुए विशिष्ट रूप में मानते हुए विशिष्टा द्वाइत की का प्रवर्तन किया रामानुजाचारे ने जिसमें उन्हों ने चित और अचित दोनों को सत्ता को उन्होंने इश्वर जीव दोनों की सत्ता को मानते हुए जगत की भी सत्ता को मानते हुए जगत को मिथ्याद ही कहते हैं रामानुजाचारे अपने विश्ष्टा द्वाईत दर्शन में और इन सब को सत्य मानते हुए भक्ति परायन होकर और शरलागती होकर भक्ति के मार्ग पर चलते ह इश्वर की प्राप्ति करना और इश्वर की प्राप्ति का जो उनका रूप है वो रूप है मोक्ष और मोक्ष परमलोग गमन की जगह बंधन से मुक्ति अज्ञान से मुक्ति संकराचारे ने अज्ञान से मुक्ति को मोक्ष कहा इन्हों ने बंधन से मुक्ति को मोक्ष कहा औ और बंधन से मुक्ति जो है जो सांसारी के बंधन है जो सांसारी कर्म है जो सांसारी के उपाय है उनसे मुक्ति पाते हुए व्यक्ति को जब मोक्ष मिलता है तो मोक्ष के जो रूप होते हैं सायुज, सामीप, सालोग के सारूप ये अलग-अलग रूप रहे जबकि व्यक्ति जीव जो है वो अपने को परमात्मा जो परम अंश है जो अविनाशी है उसका अपने को अंश मानता हुआ जैसे जल समुद्र में जाकर विलीन हो जाती है और मिल जाती है इस स्तर का मोक्ष किया प्रतिबादन रामा नुजा चारे जी ने अपने विशिश्टाद्वईत मत के अंतरगत किया और अगर देखें तो हमारी संस्कृती भी ये कहती है और ये दार्शनिक पक्ष रहा सामाजीक पक्ष सबसे बड़ा जो रहा उस सामाजीक पक्ष यहा कि रामा नुजा चारे ने अपने मत के जरिये रक्षन भारत उत्तर भारत में आज के एक हजार साल पहल रामानुजा चारे जी प्रकट हुए और उन्होंने एक कथा इन से संदर्भित ये है कि जब गुरु ने इनको गुरु मंत्र दिया नमो नारायन का महा मंत्र दिया अस्ट मंत्र उधोन दिया अस्टाक्षरी मंत्र दिया तो उन्होंने कहा कि आप इसको गुप्त रखें औ और इसको व्यक्तिना करें और यही आपके मोख्ष और मन्धन मुक्ति का कारण होगा प्रदान मंत्री नरेंद्रमोदी आज पहुँचे हैं इसी महापुरुष को श्रधानजली देने के लिए कारेम जली देने के लिए श्रधासुमन अरफित करने के लिए और साथ ही साथ यहां पर प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी आज उस प्रतिमा का नावर्ण करेंगे जो की 216 फीट उची है और दिव्धाम आज़ेगे ặtब्स्थबद्सट जिए नवस्वाइब उसे हाज और रखा यान वुड़ी आज़ेद धिस्वा व्ट प्रijnुड़ी आज़ेद्ट आप प्रत्व है अर्म अ डायिद्सद्द प्र्धाइब्स आज़ेद्ट प्रद्धाइद्धात् आओ यही एद्धास्वाजेद्से आज प्रासाविह प्रानाना जम्याम अम् पूर्वक्त आये वंग नवसे सन्विश्टादा अस्याम् शुबधिधा अश्याष्डी भगवतो आवादेव अश्री मत खिलांडको अगौ्ध्वध नार अगस्या देवर आवस्यार जिगधो डूम विणहा जिगध्रक्सानाः घमवदी रन अश्या प्रैंहाधिस कलम भाल प्रणांत में विद स्यस्वान् सेय शहरी सीता लश्मनों मत्समेथ भीता शहरी मठपेंदस्वा मिन्येकरुपैमें श्रीमत वेता मार्गा प्रदिश्टापनाचारियानाय। श्रीमत्परमहं सबरिव्राज काचार्यानाम, परतिष्ठा पूर्वका सरी भगव द्रामानुप्रीश्टा पूर्वका स्री भगव द्रामान। पूर्ण suburbsेमन करिश्य इदेंगल्प्या ओम कर्किते नमन्यस्वाव अनमय सर थे नमन्यस्वाव सरा आई एड़ा प्रायस्वाव वुर्ण हुतीत्रैवियम प्रकित्श Revelation जैश्रीमन नारायन यागशाललो होतलन्त एकड़ वार अकड़े कूर्चो वलसिंदिगा सूचन चेस्थुन्न रुत्विकुलु कूडा मीमी स्थानारलो कूर्चोनी उंडवलसिंदिगा सूचन जैश्रीमन नारायन जैश्रीमन नारायन जैश्रीमन नारायन के लिए पहुचेंगे 216 फीट उची ये प्रतिमा है और 15 फीट उचा भद्रवेदी है और ये भद्रवेदी जो है ये भद्रवेदी इसलिए वहाँ पर बदाई गई है कि जिससे इस भव्य आकार को और दिव्य दिया जा सके आप देख सकते हैं कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी धीरे धीरे इस प्रतिमा के शीर शुबिंदू तक पहुचने वाले हैं उसे शीर शुबिंदू पर पहुचने के बाद वहाँ पर पूजा आर्चना करेंगे के साथ साथ वहाँ पर आराधना करेंगे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और इस मूर्थी को अनावर लोकारपन करेंगे समूची राष्ट के लिए समूची मानोथा के लिए विशिष्टा अद्वाइत की अगर बात करें तो आचार शंकर के बाद उनहीं के अद्वाइत सिधान्त को तारकी कुरूप से और शोधित करते हुए विशिश्चाद्वाइत का प्रवर्तन किया रामानुजाचारे ने और दक्षिर भारत और उत्तर भारत में ततकालीन सामाजिक कुरीतियों का भी उनुपूलन उन्होंने किया रामानुजाचारे जी की हिस्ष्ष परंपरा में रामानंदर हैं रामानंदर जी की हिस्ष्ष परंपरा में कबीर रैदास और तुल्सीदास जैसे महान विभूतियों का नाम है और अगर देखें तो इन पूरे के पूरे भारतिये इतिहास में भक्तियान लोलन की अगर जो अद्भुत विहंगम ख्षण का साक्षी बनने के लिए समूचा ख्षेत्र यहां पर हजारों की संख्या में लोग मौजूद हैं और विश्व कल्यान की कामना करते हुए वसुधयो कुटुम्बकम की कामना को साकार करते हुए संगचध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् महापुरुष महान समासुधारक रामानुजाचार की प्रधानमंतरी समय भद्रवेदी पर पहुच चुके हैं और आप देख सकते हैं कि इस तरीके से 36 हाथियों को इस भद्रवेदी पर स्थापित किया गया है और इस स्वलनकमल जैसे सद्रिस पंखुडियों पर भगवान क ये पूरी मूर्ती है और भगवान रामानुजाचारे यहाँ पर पदमासन की मुद्रा में है और विशिष्ट मुद्रा उनकी जो है वो आराधना करती हुई मुद्रा है और अपने आप में ये मूर्ती और ये पूरा का पूरा प्रांगर पूरा का पूरा परिसर और आध्यात्मिक संचेतना से आपको भर देगा यहाँ पर आने पर और भगवान रामानुजाचारे के जो वहाँ पर प्रतिरूप है इस मूर्थ के नीचे एक छोटा प्रतिरूप रखा गया है उसकी आराधना कर रहे हैं और पुषपांजली अरपित कर रहे हैं कार्यांज पुषपांजली के रूप में राष्ट्र निर्मार करते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी धर्म परायन रूप में भारत भारतियता के ध्वजवाह के रूप में सनातन संस्कृति के समवाह के रूप में इस समय पुषपांजली अरपित कर रहे हैं रामानुजाचारे करांदी बूद की रूप में रहे रामानु जाचारी करें रामल सेशोवा सिन्यनादोवा स्रीपतिर्मेधिसात्रिवे विधर्क्याय महात्राथ्ने माश्यकाराय मंगाया मंगराशाणपर्मकाचाय पुरोगें सर्वै् स्रापूर्मकाचाः सत्रता यास्त्र मंगाया ड्र थे में पूर्णा पूर्णार जिन्रा पूर्णा क्डिश्टै। प्रिट्रहादिष्टा अपहक्षे दुराणि पुर्यन्ने इंड्रेनमधी धनते श्रमंध्रवेन अविशा तरस्मय देवा अधिक्रुमन्न अयंजा प्रम्मन अभधि अभधि इंड्र कै तर्म पुर्वेश्टाल कुष्टा प्रिवनध्राद पुर्वेन आफ։ झाल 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 आत्मत कुरवार भडवतो स्यलेक सिंदो रानयस्ट घयान उठन उठन रोड्ये जै रामानुजा जै रामानुजा जै रामानुजा जै रामानुजा झाल यह कार्यांजली है और साथी साथ समता का सिध्धान्त जी से कहा जाता है समता मूलक समाज के निर्माण के लिए आजीवन संघर्शरत और नवीन मत के प्रवर्तक विशिष्टाद्वईत वाद के प्रवर्तक रामानुजाचारे जी को यह सच्ची श्रधांजली है और साथी साथ आज जब की समाज में अभी भी अनेक रूडियां है और अनेक स्थितियां ऐसी हैं तो उनके लिए उन रूडियों या फिर सामाजी कुरीतियों को मद्यद नजर रामानुजाचारे जी की शिक्षाएं उनके उपदेश, उनके सिध्धान्त जैसे एक हजार वर्ष पहले प्रासंगीक और समीचीन थे वैसे ही आज हैं और निश्चित तोर से ममत्व और समत्व का सिध्धान्त समूची मानवता के लिए वर्षो वर्षो तक ह प्रतिमा का नावर्ण करने के बाद और यहां पर एक 3D लेजर शो का आयोजन किया गया है उसे प्रधान मंत्री उसका उलोकन करेंगे रामानुजाचारे जी के जीवन से जुड़े हुए अनेक रूपों को यहां पर प्रदर्शित किया गया है और अब उद्वोधन है चिन् आयतिहासिक दिवस है अपने विश्व को समता का संदेश एक हजार साल पहले जो महान भाव रामानुजाचारियस स्वामेजी महराज दिये थे उनकी स्री मूर्थी इसको समता मूर्थी कहते हैं और उसी मूर्थी का अनावरण कार्यक्रम करने के लिए मान्य महोदय अपना पवित्र भारत देश का प्रथान मंत्री स्रीवान नरेंदर मोडी जी यहां पर पथारे हैं स्री रामायन में वालमी की भगवान कहते हैं तम एवं वरतसंपन्नम रामचंद्र भगवान को वरतसंपन्न कहते हैं और लोका नाधो पम नाधम मेदिनी अकामयता स्री रामचंद्र भगवान राजा होना है ऐसा लोगों ने नहीं चाहा ये धर्ती मा चाह रही थी वालमी की भगवान कहते हैं वरतसंपन्न है ये रामचंद्र और अप्रधृष्य वाईभव रहने वाला है लोका नाधा उपमम सारा जगत को पालन करने का शिक्ती रहने वाला है ये समझे कर मा ये भूमी ये धर्ती रामचंद्र भगवान को ये मेरा पालक होना है ऐसा चाहती थी यहाँ पर अभी पथार कर रामान जैचारिश स्वामी जी महराज की स्री मूर्ती का अनावरण किये हैं अपना प्रधार मंत्री ची वैसे ही गुणों से परिपूर्ण है ये भी व्रतसंपन्न है हमने सुना और देखा जब अमरीका गए थे दसरा का समय में वहाँ पर अपना व्रत नियम के अनुसार दस दिन भी केवल जल पान करते ही अपना समय को वहाँ पर दिये थे अने धरम का पालन करने में और अपना वैदिक नियमों को पालन करने में ये कटी बद्ध होते हैं यहाँ पर जब आए वैदिक कारेक्रमे भाग लेने के लिए जो वैदिक स्वरूप से रहना है उसको वो प्रेम से स्विकार किये हैं ये भी उनका व्रत निष्ठा को दिखाती है और स्री राम चंद्र भगवान अप्रधुश्य वाईभव रहने वाला है ये पराक्रम से जो जो काम करना है उसको आवश्र ही करके दिखा सकेंगे हमारे परितम प्रधानी निरेंद्र मोडी जी भी अप्रधुश्य है पराक्रम से देश को अपनी दुनिया में सबसे आगे और सबसे उन्चाई में रखने के लिए कटी बद्ध होकर अपनी सेना को महत्व और सार्व भौमत्व दिये हैं देश में रहने वाले गर्व से मैं भारत हूँ मैं हिंदू हूं ऐसा अपने दिल में हाथ रखकर कहने का ताकत ये आने के बाद ही हुआ है गर्व से अवसिर उठा कर हम रह सकते हैं न केवल हम मा भारती भी इनका आगमन के बाद ही काश्मीर रूप अपने सिर को उठा कर मुश्कुराते दर्शन दे रही हैं ये इनका अपरदुश्य सिक्ती को दिखाता है संसार में अपने देश में रहने वाले हर प्रकार की जंता चाहे वो कोई भी हो वो सब मिलकर सब के साथ और सब का विकास की नारा से ये देश को आगे बढ़ा रहे हैं जिसा राम चंदर भगवान सब को एक कुटुम बना कर अपना स्थान को इतिहास में सैस्वत रखे हैं स्रिमान माननिय मोडी जी भी वैसे ही गुणों से पूर्ण रहते हुए अपना भारत का महत्व को दुनिया में सिर जुका कर सिर उठा कर रहने के लिए जो भी करना है वो सब करके दिखा रहे हैं और उनके अलावा कौन इसी समता मूर्ती को अनावरन करने के लिए अधिकारी बनते हैं वे प्यार से यहां तक प्रियास करके आकर आज भगवद रामान स्वामे जी की समता मूर्ती का अनावरन किये हैं उसके लिए हम बहुत बहुत आभारी हैं स्री रामान स्वामे जी महराज का एक स्टैंप वो लोकारपन करने की समय में स्रीमान मोडी जी 40 मिनिट तक रामान जाचार स्वामे जी महराज की समता स्पूर्ती के बारे में अत्यन्त महत्वपूर्ण विश्य को वो बताए थे और आईसा महान विभूती के अलावा स्री रामान जाचार स्वामे जी महराज की इसी समता मुर्ती का अनावरन करने के लिए अधिकारी कौन बनते हैं वे यहाँ पथार कर अभी इस कारिकरम करके अपना देश का महत्व को बढ़ाएं जिसके लिए हम उनके स्वागत समर्पन करते हुए इस सु आवसर पर यहाँ पर पथारे सो हमारे केंद्र मंत्री स्रीमान क्रिशन डिडी जी को आफवान करेंगे इस सु आवसर पर दो स्यब्द आप इस स्वागत समर्पन के रुप में आर्पन करें स्रीमान क्रिशन डिडी जी श्री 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 तृदंडी चिनस एरस्वामीजी पाद पदमालकु नमस्करिस्तु योका पूजा कारेक्रमनलो रामानुजयस्वामी योका विग्र आविश्करन कोच्चिन ट्वन्टी गवरोनीलू भारत प्रदान मंत्री स्री माननिय नर्यंदर मूडीजी रास्ट्र गवर्नर स्रीमती तमिलसाईगारू पेद्दलू राजेश्वारागारू इन्त अन्त अद्बुथंगा इकारेक्रमा मिर्भानलो पाल्गोंटु नट्वन्टी गवरोव पेद्दलू अतितुलू स्वामुलू पूजारूलू मिगता कारेकर्तलू अंदरिकी रुदेपुरोकंगा नमस्काराल तेरेयस्ताउननू सर्व मानव सोब्रात्तुत्वानिकी भार्तिय सोंस्कृतिलो अनाधिगा उस्त्तुन अट्वन्टी मरी योका प्रधाना लक्षनमू इमज्या मरी कोंतमंदी अनेयकरकालगा योका समाजान्नी विवजींचे 20 प्रयत्नां चेस्त्तुन अट्वेंटी नेपज्यमलों गुडा मनं चूस्त्तुनमू सुमारू वेई समसराल कृत्तम जन्मिन्चिन अट्वेंटी स्री स्री रामानुजा स्वामिगारू आरोजे मरेकु संदेश्म एवोडन जर्गिंदी प्रजलं अंदर गुडा उकके बक्तुलं अंदर गुडा उकके वाललों एरकविनेट्ट्वेंटी तारत्यमा उन्डड़ानिकी वीलिले लेदुवने विश्यान्नी दैवमुंदु अंदरू सम्मानुले मानवसेवे अधी पूर्तिका मनको वर्तिस्तुंदी इवेई समत्सराल तरवात खुडा आयने चेपिनट्वेंटी संदेश्म मन समाजानको उपोयगो पड़त्ता हुंदी मनक अंदर की तेलिसु इरोज आयने स्पूर्तितो रामानुजयस्वामी स्पूर्तितो मन मंदर मुंदिके ल आलसी नवसर मुंद। इरोजु स्री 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 चिनजेयर स्वामिगारु गता एड़ निमिदी समत्सराल गा उख एज्यम लागा उख तपस्तु लागा अहोरात्त्रोलि श्रमिंची अनेकमंदी बक्तुल नेकं जेसी योका गोपकला कंडान्नी उख पवित्र स्थानान् इरोजु मना प्रपेंचानि कंदींचारू, हिंदू समाजानि कंजींचारू, इरोजु प्रपेंचमलों उननत्वंट्वं लंदर्कुड एंतो संतोष पड़ताव नारू, इए उक्का दिव्यक्षेत्रानी चुसी, इपवित्रस्थानानी चुसी, इए अध्यात्मिका क क्यंद्रानी चुसी, मनकंदर की तेलिसर, उक चिंन्न देवाला निर्मीच्णालांटै एंद कास्थम आवत्तु उन्तों, कानी स्वामिजी गारू, वेंकदेश्च्ram भस्वामा आशिस्वलो तो, रामानुरस्वामी राशिस्वलो तो, फेỗi लु रामेच्राव कर शावक मिगता वाला कम्टी वेंबुल साकारं तो अद्भुतंगा एंतो स्रमिंची इक अला कंडानी युक दिव्यक्षेत्रानी इपवित्रस्थाननी निर्मिंचारू अट्वन्टी इकेंदरानी प्रारं मिंचरूं कोसम इंतकमुंदू स्वामिजी चेप्पयर नरेंदर मोडिगार दाप्पा इनके वर्ग आवुत्थार अरूलवनी वास्तोमे नरेंदर मोडिगारू चिन्ना पड़ु निच्कुडा समाजमलो मार्फु कोसम प्रहत्नी जेस नर्यंदर मोडिगारू चन जीवितम लो अनेकरकाल कस्टसुकाल निदुर्कुन्नारू अनेकरकाल इदेशमलों नट्ट्वेंटी समाजमलों मार्पुरावलान कोर्कुन्नारू मीक तेलिसु इतिवला अलहाबादुलो मरी मनक अंदर्गी तेलिसु गोप्प कुम्ब मेला दरिगिन आ कुम्ब मेला लो लक्षलादिमन्दी प्रजलू प्रपेंच वेप्तेंगो नट्ट्वेंटी हिंदुलों साधुलों संतुलों अनेकमन्दी पाल्गोन्नारू अरोजु नर्यंदर मोडिगारू अकारिक्रमी चेवरन वेल्ली मुंदु देवनी पुझिस्तु गंगम्मनी पुझिस्तु तर्वातवारू पुझिंचारू अककड़ पारशिद्ध कार्मिकुलकु पाधपूत चेशारू अरकिंगा नर्यंदर मोडिगारू इदेशामलों नर्यंदर मोडिगारू अन्य वर्गाला प्रजलू संतोशंगा वोणि इरोदू रामानु जस्वामियक्का अड़गु जाडरू वारी स्पूर्तितो वारी स्पिरिट्टितो वारू चूपिचिने अट्वेंटी बाटलो इदेशा नी परिपालीस्तु नरु नरेंदर मोडिगार। अनते कादु इटि वेल खाषी लो मनना मंदर हम देशाम। उक अद्बुतमय नेट्ट्वंटी देवायला एन्नी मरी अक्कड दिव्यकाशी बव्यकाशी नेट्वंटी उक अद्बुतमय नेट्वंटी देवायला एन्नी निर्मान जेड़ें दरिगिंद। अक्कड गुड चाला तक्वसमेमिलो आ देवायले निर्मान जेस्चिन अट्वेंटी कार्मिकुल अंदर नी कल्सी वालतों कलीसी बोजन जेशारू नर्यंदर मोडिगारू अंटे इरोधु मने वर्तन जेस्को वाल सिंदी रामारुजेचि स्वामिगारू एदेते चेप्पेर आ रोजु इरोजु मनमं अंदर गुड दानी पार्टिंचा आल सिन आवसरमंदी अदेस पूर्तितो नर्यंदर मोडिगारू गते एडु समसरालुगा परिपालन जास्ता वनुरू पेदप्रजलंदर की इरोजु टायलेट्र निर्मान च्याली पेदप्रजलंदर की बैंक कोण deployस हाली पेदप्रजल अंदर गुडा इटिवला करोन वच्चिन अप्पुडु रोंडु लक्षला अर्वै वेल कोट्र रूपायर तो पेदप्रजल अंदर के अन्नम पेट्टेर केंद प्रभुत्त अंतर अधी इरोजु मनको इवन्नी निर्वाइस्ता हुना रंटे रामानुजय स्वामी चूपिचिन अट्वेंटि भाटा वरीचिन अट्वेंटि संधेशमों मनम इरोजु अमलु चेस्ता हुन नमु दान अधेविदंगा इरोजु मरी चिनेजेर स्वामीजारु अने कमिनेट्ट्वेंटि एज्जुकेशन इलुस्ट्रीशन्स विध्यास प्रार्तना मंदिरालो देवालायलो ग्रामीन प्रांत्तालो लो गिरीजन प्रांत्तालो लो शड्विलकی्यास्तपु भस्तेलो लो बढ़गु बलेईने वरगाल अम्दर नी समानत्त्तों कोसं अम्धर नी आयक्यंजैडम् कोसं कृष्च चेषिनट्वंटी गोप महानु बावडू इसंगा मनकं अंदरिकी इरोजु चिनेजेयर स्वामिगारू मनकं अंदरिकी इन्त भव्यमंदिर निर्मानम्लो केलकपात्र पोशिंची वार्योक्का मरी आलोचन विदानंतो इक्षेत्रानी मनकं अंदिन्चलमू निजंगा मनं अंदरमू संतोश पड़ाल सिन आउसरमू नेनु प्रत्यकंगा मनंके तेलिसू स्टाच्य आफ मरी यूनिटी मरेंद्र मूडिगारू आम्मधा बदुलो सर्दार वल्लबय पटेल विग्रानी प्रारमी इन्चारू इरोदू स्ट्च्य आफ इक्वालिटी मरी इककडा मना चिनजेयर स्वामिगारू प् इरोजू उक समत्सरम आलस्येंगा मना स्वायत्त अंत्रम तीसकारवडमलो मनको सर्दार पटेल साय करेंचारू इरोजू प्रजल अंदरू कुडा समानंगा उन्डाली देवडूमूंद अंदरू समानूले अने 20 भावन तो इरोजू इयोक्का रामानुजय स्वामियोक् राच्यू आफ इक्वालिटी पेरू तो इरोजू चनेजी एयरगा स्वामिगार्योक्ता आशिसुलो तो नर्यंद्रमोडिगारू पूजा कारिक्रमं तो इरोजू मना आविश्करिंच कोड़न जर्गिंदी कबटी इह आईदरमा नगरमु रानुएन रोजू लो प्रपेंच चित्रपटम लो मरी प्रपेंचं सम्मनीचिन तोंटी पर्याट करंगम लो उक्क केंदरंगा इदी निलो बोता होंदी मरी इससन्दर्बंगा नेनननु मारोक सारी स्वामि जी 10.ll नमस्करिस्तू दीनी शाकरिंचिन अट्वंटी प्रथि वख्करिकी ना तर्फना प्रभुत्तं तर्फणा केंदर प्रभुत्तं तर्फणा अंदरिकी कृधे पुरोकमी नट्ट्वंटी दन्यवादालू कृतज्यन्तोलू तेली जेसकुन्टू देश प्रजलू हिंदूलू तपक्कुन्डा इयोकक बुञ्जक्चेत्रानी प्रपेंचमलों दर्शनन जेसको वालो अधेविदंगा रानुन रोदू लो इदिव्यक्चेत्रानी इए अध्यात्मिके केंदरानी गुडा तपकुन्ड दर्शिंच कुन्टारू अधिशलो केंदर प्रभुत्तं तर्फणा अन्नी रकालुगा देशमलो प्रपंचमलों नट्ट्वंट स्वामिवारिके बीता प्रदेल अंदरिके फुरुदेपुरो कविनेट्ट्वंटी प्रतज्यलों तेलियसकोंटू सलवदीसको नानू जैश्रीमन नारायना जैश्रीमन नारायन श्रीमान किषण डिटीसा अपना राष्ट्रका प्रधम महिला गवर्नर श्रीमती तमिल इशाही जी यहां इस कारेकरम का साहभागी बनकर अपने साथ यहां पर विराज रहे हैं उनको भी हम स्वागत समर्पन करते हुए हमारे प्रितम प्रधानी स्रीमान नरेंद्र मोडी जी से हम अनुरोध करेंगे इस समता मुर्ती का अनावरन सु अवसर पर वे समाज को और दुन्या को संबोधित करें और प्रेरना देंगे प्रितम स्रीमान नरेंद्र मोडी जी अधिया बाइब अधिया आप अधिया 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 ओम श्रीमते रामानुजाय नमह कारकम्य हमारे साथ पस्तित तेलंगनागी राजपाल डॉक्टर तमिल साई जी पुझ्यश्री जीयर स्वामी जी केंद्रिय मंत्रि मंदल के मेरे सायोगी स्री जी कर्ष्ट्न रेडी जी श्रिमान डॉक्टर रामेश्वर्राव जी भागवद विभितियों से संपन्न सभी पुझ्य संतगान देवियों और सज्जनों आज मा सरस्वती की आराधना के पावन पर्व वसंत पंचिबी का सुव अउसर है मा शार्दा की विशेज खुर्पा अउतार श्री रामानुजाचार्य जी की प्रतिमा इस अउसर पर स्थापित हो रही है मैं आप सभी को वसंत पंचिबी की विश्व कामनाय देता हूं मैं मा सरस्वती से ये प्रार्थना करता हूं कि जगद गुरु रामानुजाचार्य जी का ज्यान विश्व का पत्थ प्रदर्शन करे साथियों हमारी यहां कहा गया है ध्यान मुलम गुरु मुर्ती अर्थात हमारे गुरु की मुर्ती ही हमारे ध्यान का केंद्र है क्योंकि गुरु के माध्यम से ही हमारे लिए ज्यान प्रगट होता है जो अबोध है हमें उसका बोध होता है अब प्रकट को प्रकट करने की ये फ्रेर्णा सुक्ष्म को भी साकार करने का ये संकल्प यही भारत की परंपरा रही है हमने हमेशा उन मुल्यों और विचारों को आकार दिया है जो यूगों यूगों तक मानवता को दिशा दिखा सके आज एक बार फिर जगत गुरु स्री रामानुजाचार्य जी की इस भव्य विशाल मुर्ति के जरिये भारत मानविय उर्जा और प्रेर्णाओं को मुर्तस रूप दे रहा है रामानुजाचार्य जी की ये प्रतिवा उनके ज्ञान वैराग्य और आदर्शों की प्रतिख है मुझे विश्वास है ये प्रतिवा न केवर आने वाली पीडियों को प्रेणा देगी बलकि भारत की प्राचीन पहचान को भी मजबूत करेगी मैं आप सभी को सभी देश्वास्यों को और पूरे विश्व में विश्व में फैले रामानुजाचार्य जी के सभी अनुयाईयों को इस सूप अवसर पर अनेक अनेक बधाई देता हूँ साथियों अभी मैं एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों के दर्शन करके आ रहा हूँ आलवार संतों ने जिन एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों का दर्शन पूरे भारत में ब्रह्मन करके किया था कुछ बैसा ही सोभाग्य मुझे आठ स्री रामानुजा चारी जी की कुर्पा से यहीं मिल गया मानवता के कल्यान का जो यग्य उन्होंने ग्यारवी शतब्दि में शुरू किया था वही संकल्प यहां बारा दिनों तक विभिन अनुस्ठानों में दोहराया जा रहा है पुझ्य स्री जीर स्वामी जी के स्ने से आज विश्वक सेन इस्टी यग्य की पुर्णा हुती में सामील होना का सवभावे भी मुझे मिला है मैं इसके लिए पुझ्य जीर स्वामी जी का विशेश रुप से आभार प्रगड करता हूँ उन्होंने मुझे बताया है कि विश्वक सेन इस्टी यग्य संकल्पों और लक्षों की पूर्ती का यग्य है मैं इस यग्य के संकल्प को देश के अमरित संकल्पों की सिद्धी के लिए नतमस्तक होकर के समर्पित करता हूँ इस यग्य का फल मैं अपने एक सो तीस करोर देश वासियों के सपनों की पूर्ती के लिए अर्पित करता हूँ साथियों दुनिया की अधिकाऊंस सब्यताओं में अधिकाऊंस दर्शनों में किसी विचार को या तो स्विकार किया गया है या फिर उसका खंडन किया गया है लेकिन भारत एक ऐसा देश है जिसके मनिश्यों ने ज्ञान को खंडन मंडन स्विकृती अस्विकृती इससे उपर ही उठा करके देखा स्वयम उससे उपर उठे दिव्यत्रष्टी से उस विवात को देखा हमारे यहां अध्वैद भी है और द्वैद भी है और इन द्वैद अध्वैद को समाहित करते हुए श्री रामानुजा चारे जी का विशिष्टा द्वैत भी हमारे लिए पहरना है रामानुजा चारे जी के ज्यान की एक अलग भव्यता है साधान द्रस्टी से जो विचार परस पर विरोधा बासी लगते हैं रामानुजा चारे जी उन्हें बड़ी सहस्ता से एक सुत्र में पिरो देते हैं उनके ज्यान से उनकी व्याख्या से सामान्य से सामान्य मानवी भी उससे जुड़ जाता है आप देखिए एक और रामानुजा चारे जी के भाष्यों में ज्यान की पराकाश्टा है तो दूसरी और वे भक्ति मार्क के जनक भी है एक और वो सम्रुद्ध सन्यास परंपरा के संत भी है और दूसरी और गीता भाष्य में कर्म के महत्व को भी अत्यंत उत्तम गुरूप में प्रस्तुत करते हैं वो खुद भी अपना पूरा जीवन कर्म के लिए समर्पित करते रहें रामानुजाचार्य जी ने संस्कृत ग्रंथों की भी रचना की और तमिल भाषा को भी भक्ती मार्ग में उतना ही महत्व दिया आज भी रामानुज परंपरा के मंदिरों में थिरुप्पावाई थिरुप्पावाई के पाट के बिना शायद ही कोई अनुष्ठान पूरा होता हो साथियों आज जब दुनिया में सामाजिक सुधारों की बात होती है प्रगतिशिल्टा की बात होती है तो माना जाता है कि सुधार जड़ों से दूर जाकर ही होगा लेकिन जब हम रामानुजय चारे जी को देखते हैं तो हमें एहसास होता है कि प्रगतिशिल्टा और प्राचिन्ता में कोई विरोध नहीं है ये जरूरी नहीं है कि सुधार के लिए अपनी जड़ों से दूर जाना पड़े बल्कि जरूरी ये है कि हम अपनी असली जड़ों से जुड़े अपनी वास्तविक सक्ति से परिचित हो आज से एक हजार साल पहले तो रूडियों का दबाव अंदविश्वास का दबाव कलपना के भार कितना जादा रहा होगा लेकिन रामानुजा चारे जी ने समाज में सुधार के लिए समाज को भारत के असली विचार से परिचीत करवाया उन्होंने दलीतों पिछनों को गले लगाया उस समय जिन जातियों को लेकर कुछ और भावना थी उन जातियों को उन्होंने विशे सम्मान दिया यादवगीरी पर उन्होंने नारायन मंदीर बनवाया जिसमें दलीतों को दर्शन पूजन का अधिकार दिया रामानुजाचारे जी ने बताया कि धर्म कहता है न जाति ही न जाति ही कारणम लोके गुणाहा कल्याण हे तवा अर्थात संसार में जाती से नहीं गुणों से कल्याण होता है रामानुजाचारे जी के गुरू स्री महापुर्ण जी ने एक बार दूसरी जाती के अपने एक मित्र का अंतिम सौंसकार किया था उस समय रामानुजाचारे जी ने लोगों को भगवान स्री राम की याद दिलाई थी उन्होंने कहा कि अगर भगवान राम अपने हाथों से जटायू का अंतिम सौंसकार कर सकते हैं तो फिर बेदभाव वाली सोज का अधार धर्म कैसे हो सकता है यह अपने आप में बहुत बड़ा संदेश है साथ क्यों हमारी संस्कृति की विशेशता रही है कि सुधार के लिए हमारे समाद के भीतर से ही लोग निकलते हैं यूगों से देखते आईए समाज में जब भी कुछ बुराई के तत्व फैन ले लगते हैं कोई न कोई महापुरुष भावा अमारी बीच में से पैदा होता है और ये हजारों वर्षों का अनुभव है कि ऐसे सुधारकों को हमेशां उनके कालगण में साहे स्विकृति मिली हो या न मिली हो चुलोतिया रही हो या न रही हो संकट जेलने पड़े हो या न पड़े हो विरोध मिस है न पड़ा हो लेकिन उस विचार में उस तत्र में उतनी ताकत रहती थी उनका कन्विक्शन इतना जबर्जस होता था कि वो समाज की बुराईयों के खिलाब लड़ने के लिए अपनी पूरी सक्ति लगा देते थे लेकिन जब समाज इसे समझ पाता है तो जिसका कभी विरोध होता है उसको स्विक्रूती भी उतनी तेजी से मिलती है सम्मान और आदर भी उतना ही मिलता है यह इस बात का सबूत है कि बुराईयों के पक्ष में कूरितियों के पक्ष में अंदविश्वात के पक्ष में इन जनरल हमारे समाज में सोशल सैंक्षन नहीं होता है जो बुराई से लड़ते हैं जो समाज को सुधारते हैं हमारे हाँ उन्हें ही मान और सम्मान मिलता है भाई और बेनों आप सब लोग रामानुजाचारी जीवन के विभिन्न आयामों से परिचित है वो समाज को सही दिशा देने के लिए अध्यात्म के संदेशों का भी प्रयोग करते थे और व्यहवारिक जीवन का भी जाती के नाम पर जिनके साथ बेदवा होता था रामानुजाचारी जी ने उन्हें नाम दिया थिरुकल्थार यानि लक्ष्मी जी के कुल में जन्मन लेने वाला स्रीकुल या देवी या जन्म वो स्नान करके आते समाएं अपने शिष्य दनुर्दास के कंदे पर हात रख कराते थे ऐसा करके रामानुजाचारी जी छुवा छूत की बुराई को मिटाने का संकेत देते थे यही वज़े थी कि बाबा साब आमबेड कर बाबा साब आमबेड कर जैसे समान ताके आदुनिक नायक भी रामानुजाचारी जी की भरपूर प्रसौंसा करते थे और समाज को भी कहते थे कि अगर सीखना है तो रामानुजाचारी जी की सिख्षा से सिखो और इसलिए आज रामानुजाचारी जी की विशाल मूर्ती स्टेट्य आफ इक्वैलिटी इसके रूप में समान ताका संदेश दे रही है इसी संदेश को लेकर आज देश सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ अपने नए बविश्व की नीव रख रहा है विकास हो सबका हो मिना बेद भाव हो सामाजिक न्याए सबको मिले मिना बेद भाव मिले जिने सदियों तक प्रताडित किया गया वो पूरी गरिमा के साथ विकास के भागिदार बने इसके लिए आज का बदलता हुआ भारत एक जुट प्रयास कर रहा है आज सरकार जो योजना जें चला रही है उनका बहुत बड़ा लाब हमारे दलीत पिछडे भाई बेहनों को हो रहा है चाहे पक्के घर देना हो या फिर उज्वला का मुप्त कनेक्शन गैस कनेक्शन चाहे पांच लाख रुपिये तक मुप्त इलाज की सुविदा हो या फिर बिज्वली का मुप्त कनेक्शन चाहे जनधन बैंक खाते खोलना हो या फिर स्वच्छ भारत अभ्यान के तहर करोडों सोचालों का निर्मान करना हो ऐसी योजनाओं ने बलीत, पिछडे, गरीब, शोसीत, वंचीत सभी का भला किया है मिना भेदभाव सबको ससक्त किया है साथियों, रामानुजा चाहरे जी कहते थे उरिये गल्लुकुल बेड़ मिले अर्थात सभी जीव समान है वो ब्रह्म और जीव की एकता की बात ही करके रुखते थे जा नहीं थे वो वेदान्त के सुत्र को स्वयम भी जीते थे उनके लिए स्वयम में और दूसरों में कोई भेद नहीं था यहां तक की उन्हें अपने कल्याण से जादा जीव के कल्याण की चिंता थी उनके गुरु ने कितने ही प्रयासों के बात जब उन्हें ज्यान दिया तो उसे गुप्त रखने के लिए कहा क्योंकि वो गुरु मंत्र उनके कल्याण का मंत्र था उन्होंने साधना की थी तपस्या की थी जीवन समर्पित किया था और इसलिए यह गुरु मंत्र मिला था लेकिन रामानिचाचारी जी की सोच अलग थी रामानुजय चारी जी ने कहा पतिश्चे एक एवाहम नरके गुरु पातकाथ सर्वे गच्छन्तु भवताम कुरुपया पर्मंपदम यानि मैं अकेला नरक जाओं तो भी कोई बात नहीं लेकिन बाकी सबका कल्याण होना चाहिए इसके बाद उन्होंने मंदीर के सीखर पर चड़कर हर नारी को वो मंत्र सुनाया हर नर को वो मंत्र सुनाया जो उनके गुरु ने उनके कल्याण के लिए दिया था समानता का ऐसा अम्रत रामानुजाचारी जी जैसा कोई महापुरुसी निकाल सकता था जितने वेद वेदान्त का वास्तविक दर्शन किया हो साथियों रामानुजाचारी जी भारत की एकता भारत की अखंडता का भी एक प्रदीप्त प्रेना है उनका जन्म दक्षिण में हुआ लेकिन उनका प्रभाव दक्षिण से उत्तर और पूरब से पस्चिमतान पूरे भारत पर है अन्नमाचारी जी ने तेलुग में उनकी प्रसंसा की है कनगास झी ने कन्नर भासा में रामानुजाचारी जी की महिमागाई है गुजरात और राजस्तान में अगर आप जाएंगे तो वहाँ भी अनेक संतों के उप्देशों में रामानुजाचारे जी के विचारों की सुगंद में मैसूस होती है और उत्तर मैं रामानंदिय परंपरा के गोस्वामी तुल्फिदाजी से लेकर कभिरदास तक हर महान संत के लिए रामानुजाचारे परम गुरु है एक संत कैसे अपनी आध्यात्मिक उर्जा से पूरे भारत को एक्ता के सुत्र में पिरो देता है रामानुजाचारे जी के जीवन में हम ये देख सकते हैं इसी आध्यात्मिक चेतना ने गुलामी के सैंकडों वर्षों के कालखन में भारत की चेतना को जागरत रखा था साथ क्यों ये भी एक सुखत संयोग है स्री रामानुजाचारे जी पर ये समारो उसी समय में हो रहा है जब देश अपनी आजादी के 75 साल मना रहा है आजादी के अमर्ट महोसों में हम स्वाधिनता संगराम के इतिहास को याद कर रहे हैं आजदेश अपने स्वाधिनता सेनानियों को कृतक कर सर्दांजली दे रहा है अपने इतिहास से हम अपने भविशे के लिए प्रेणा ले रहे है पूर्जा ले रहे हैं इसलिए अम्रित महोत्षव का या आयोजन आजादी की लड़ाई के साथ साथ हजारों सालों की भारत की विरासत को भी समेटे हुए हैं हम जानते हैं भारत का स्वाधिन्ता संग्राम केवल अपनी सत्ता और अपने अधिकारों की लड़ाई भर नहीं था इस लड़ाई में एक तरफ अपनी वैशिक मान सिकता थी तो दूसरी तरफ जी और जीनेदों का विचार था इसमें एक और ये नसलियस रेष्टता और भवतिक वाद का जुन्मात था तो दूसरी और मानवता और अध्यात्म में आस्था था और इस लड़ाई में भारत विजय हुआ भारत की परंपरा विजय हुए भारत के स्वादिन्ता संगराम में समांता मानवता और अध्यात्म की वो उर्जा भी लगी थी जो भारत को रामानुजा चारी जी जैसे संतों से मिली थी क्या हम गांधी जी के बिना अपने स्वादिन्ता संगराम की कल्पणा कर सकते हैं और क्या हम अहिंसा और सत्य जैसे आधर्सों के बिना गांधी जी की लुपना कर सकते हैं आज भी गांदी जी का नाम आते ही वश्ण वजन तो तेने रे कईये ये धून हमारे अंतर मन में बजने लगती है इसके रचाईता नर्सी मेंता जी रामानुजा चारी जी की भक्ती परंपरा के हिमान संत्त है इसलिए हमारी आजादी की लड़ाई को जिस तना हमारी आध्धात्मिक चेतना उर्जा दे रही थी वही उर्जा आजादी के 75 साल में हमारे अमृत संकल्पा को भी मिलनी चाहिए और आज जब मैं भाग्ये नगर में हूँ हैद्राबाद में हूँ तो सरदार पटेल जी का विशेश उले जरूर करूँगा वैसे किसंद रेडी जी ने अपने वक्तवेब्य पड़ा विस्तार से उसके लिए कहा भाग्ये नगर का कौन ऐसा भाग्ये साली होगा कौन ऐसा हैद्राबादी होगा जो सरदार पटेल की दिर्ग दर्ष्टी सरदार पटेल का सामर्थ और हैद्राबाद के आन बान सान के लिए सरदार साब की कुटलिति को न जानता हो आज देश में एक और सरदार साब की स्टेची अब उनिटी एकता की सबत दोहरा रही है तो रामानुजा चारी जी की स्टेची अब इक्वेलिटी समानता का संदेश दे रही है यही एक राष्टर के रुपे भारत की चीर पुरातन विशेस्ता है हमारी एक्ता सत्ता या सक्ती की बुनियाद पर नहीं खड़ी होती हमारी एक्ता समांता और समाधर इस सुत्र से सुजित होती है और साथियों आज जब मैं तेलंगना में हूँ तो इस बात का जिक्र भी जरूर करूंगा कि कैसे तेलुगु कल्चर ने भारत की विविदता को ससक्त किया है तेलुगु कल्चर की जड़ों का विस्तार सद्यों में फैला हुआ है अनेक महान राजा रानिया इसके द्वजवाहक रहे हैं साथ वाहन हो काकातिया हो या विजय नगर सामराज्य सभी ने तेलुगु संस्कृति की पताका को बुलंद किया महान कभियों ने तेलुगु संस्कृति को सम्रुद्ध किया है पिछले वर्षी तेलांग नामे स्थित तेरवी शतार्दी के काकातिया रुद्रेश्वर रामाप्पा मंदिर को विनेश को विश्व दरोहर्स्तल गोशित किया गया है वर्ल्ड टूरिजम और्गनेशन ने पोचम पल्डी को भी भारत के सबसे बहतरीन टूरिजम विलेज का दरजा दिया है पोचम पल्डी की महिलाओं का हुनर पोचम पल्डी साडियां के रूपे विश्व विख्यात है यह वो संस्कृति है जिसने हमें हमेशा सद्भाव भाईचारा और नारी शक्ति का सम्मान करना सिखाया है तेलू को संस्कृति की इस गवरवसाली परंपरा को आज तेलू को फिल्म इंडिस्ट्री भी पुरे आन बान सांथ से आगे बढ़ा रही है तेलू को सिनेमा का दाइरा सिर्फ उतना ही नहीं है जहां तेलू को बोली जाती है इसका विस्तार पूरे विश्व में है सिल्वर स्क्रिन से लेकर OTT प्लेटफॉर्म्स तक इस क्रियेटिविटी की चर्चा चाही हुई है भारत के भार भी खुब प्रसंसा हो रही है तेलू को भाषी लोगों का अपनी कला और अपनी संस्कृति के प्रती ये समर्पन सभी के लिए प्रेणा समान है साथियों आजहादी के 75 वे वर्ष में इस अमरित काल में स्री रामारुजा चारे जी की ये प्रतिमा प्रतेख देश्वासी को निरंतर प्रेणित करीगी मुझे पूरा भरोसा है आजहादी के अमरित काल में हम उन कूरुटियों को भी पूरी तरह समाप्त कर पाएंगे जिने खत्व करने के लिए स्री रामानुजा चारे जी ने समाप्त को जागरत किया था इसी भाव के साथ पुझे स्वामी जी का आदर पुर्वक दन्यवात करते हुए इस पवित्र आउसर मैं हिस्सेदार बनने के लिए आपने मुझे आउसर दिया मैं आपका बहुत आभारी हूँ विश्व भर में फैले हुए प्रभू रामानुजा चारे जी के विचारों से प्रभावित प्रेरित हर किसी को मैं अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ मेरी बाणी को विराम देता हूँ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जैश्रीमन नाराइन माननिय प्रधान मंत्री महोदे रामान जैचारे स्वामे जी महराज की प्रेरना और उनका संदेश जेगत को कैसा आगे बढ़ने के लिए और विश्व मानास और भरात रुत्व के लिए किस प्रकार रास्ता खुले हैं इसके बारे में आपका ये संदेश बहुत ही प्रेरनात्मक है और सबको मार्ग दर्शक भी है जिसके लिए हम ये सहसराब्दी महोत्सव समति के द्वारा बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं हम सब चाहते हैं जैसे आप अपना धर्म का और भारत का गवरों को विश्व व्याप्त किये थे और कर भी रहे हैं और आगे भी करेंगे वैसे ही इस समता संदेश दुनिया को प्रभावित करें इसी प्रार्धना से हम हमारा इस कारेकरम का मूल स्रोत स्रीमान डॉक्टर जे रमेश्वर राओ जी जो न केवल एक इंडस्ट्रियलिस्ट है एक धर्म पालन करने वाला एक वैदिक प्रेमी भी है और सच्छा मार्ग को वस्वीकार करते हुए रामार जाचार स्वामी जी महराज का मार्ग पर चलने वाला एक अच्छा भक्त भी है हम डॉक्टर रमेश्वर राओ साब को आफ़ान करेंगे कि अब इस सुआवसर पर अमृत महोत्सव के नाम से भारत का आजादी के लिए जो लड़े थे जो जान दिये थे जो अपने खून बहाए थे ऐसे विक्तियों का महात्व को दुनिया को बताने के लिए एक अमृत महोत्सव नाम से एक उत्तम कारिकरम अपन देश को दिये थे और दे रहे हैं ऐसे इस्रिमान नरेंद्र मोडी जी को आभार प्रकट करें कृतज्यता प्रकट करें ले पिरोद्ट से संच वequ audio जैस्री मना नरेन स्रीमते रामा से नामेघब आड और अबहां और मारひट और मांन जाचारिया साथ्तिका मिटी なたकिस अपरच्टिए टूत्पन दूत्व ठी टॉत्क्र blinking तो बलोव बने, cœur स्री बócरेंश hou criterion मोறी lean and Sree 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 Trithandi Sriman Narayanaya Ramana Jinnajir Swamiji, and Honorable Governor of Telangana, Dr. Tamil Sai Saundar Rajanji, and Honorable Union Minister Sree J. Krishnendigaru, for gracing this divine event. Lord Ramana Jacharya strived hard throughout his life against all vows of bringing up the spirit of equality among the humankind, and his philosophy and way of life is the best way forward for the society today. It is a great fate and a fitting tribute to establish the statue of Lord Ramana Jacharya. I am blessed to get an opportunity to participate in this great work as one of the firm believers of Lord Ramana Jacharya. With the inauguration of the statue of Lord Ramana Jacharya and dedication of Sri Sahasrapti Project to the nation by our beloved Prime Minister Sri Narendra Modi ji today, the spiritual path shown by Lord Ramana Jacharya will spread throughout the world. I once again thank you, our beloved Prime Minister Sri Narendra Modi ji, and all other dignitaries for their valuable participation. And I also thank support of the state government and central government, and media, and everybody, all the participants. Thank you one and all. Jai Sri Marnaraya. Thank you. Thank you. झाल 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 लाइट एंड साउन प्रोग्राम है ये म्यूजिकल फाउंटेन के साथ रामानुजाचारे जी के जीवन को प्रदर्शित करने वाले कथाओं का वहाँ पर मंचन किया जाएगा ये भद्रवेदी से लेकर 108 सीड़ियां है नीचे आने के लिए और यहीं पर एक लाइट एंड साउंड प्रोग्राम का आयोजन किया जा रहा है म्यूजिकल फाउंटेन का निर्माड किया गया है इस परिसर में और जहां पर अनेक कथाओं का मंचन श़त्धालवों के लिए किया जाएगा और उसी का उलोकन करेंगे प्रदान मंत्री नरेंद्रमोदी ये दिव्य है भव्य मूर्ति इसका अनावर्ण प्रदान मंत्री नरेंद्रमोदी और उन्होंने अपसे थोड़ी देर पहले अपने संबोधन में कहा कि जो ये पूरा का पूरा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, ये सिध्धान्त, समता का ही सिध्धान्त है, ये सिध्धान्त, सनातन, संस्कृति और भारतियता से ही निकला हुआ स और साथी साथ अम्रित महोसों के संकल्पों को उन्होंने फल देने के लिए इस संपूर्ण यग्य और आयोजन का उन्होंने आहवान किया और साथी साथ उन्होंने ये कहा कि सामाजिक रूप से जितने संत और समास सुधारक रहे आज से हजार वर्ष पूर्व जिस तरीके से समता के क्रांति दूद के रूप में जगत गुरू रामानुजाचारे जी का आविर भाव हुआ उसी तरीके से समाज के निर्माड में वर्तमान सरकार और वर्तमान सरकार की नीतियां एक भारत, शृरेष्ट भारत, समुन्नत भारत, जगत गुरू भारत की संकलपना को साकार करने में लगी है और साथ ही साथ उन्हों ये कहा कि द्वαईत और अद्वाईत दोनों भारत में हैं और इनसे साथ साथ विशिष्टादवईत की जो परंपरा जगतगुरु रामानुजाचारे जी ने स्थापित की वो लोगों के लिए शलागनी है इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभिमुक हैं उस स्थान की तरफ जहां पर म्यूजिकल फाउंटेन और 3D लाइट शाउंट प्रोग्राम का अवलोकन वो करेंगे साथ में हैं इस संस्था के चिन्ना जीयर स्वामी तेलंगाना की राज्यपाल तमिल साई सुंदर राजन और इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं और वहां पर उपस्थित जन समुदाय का भिवादन स्व एकड में स्थापित किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चिन्ना जीयर स्वामी स्केंद्री संस्कृति यवंग परेटन मंत्री जी किशन रेड़ी तेलंगाना की राज्यपाल तमिल साई सुंदर राजन इस समय रामानुजाचारे जी से संदर्भित अनेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत, भारतियता, सनातन संस्कृति और समूची मानोता के लिए समर्पित किया और साथी साथ उन्होंने कहा कि भारत का स्वतंत्रता संग्राम केवल अपनी सत्ता और अधिकारों की लडाई नहीं था एक तरफ अउपनिवेशिक मानसिक्ता थी और दूसरी और जी और जी देदों का संकल्प था प्रधानमंत्री जी ने ये भी कहा कि नसली ये श्रेष्टता और भौतिक वाद का उन्माद एक तरफ था तो वहीं दूसरी और मानोता और आध्यात में आस्था थी और इस लडाई में भारत विजई हुआ और ये ही भारत की परमपरा विजही हुई रामानुजाजारे जी की भारत की एकता और अखंडता की प्रदीप तप्रेरणा रही उनका जन्म भले ही दक्षण में हुआ लेकिन उनका प्रभाव दक्षण से उत्तर और पूरव से पश्चिम कर समुचे भारत में है समता की इस धर्ती पर स्रीमन आपका स्वागत है स्वागत सुन्दर माला ओम से स्रध्धा पूर्ण स्वीकार करे समता मुर्ती स्फूर्त केंदर की उर्जा को अवजान ले छोर्त की इस धर्त की इस धर्त की इस धर्त की इंवागत अच्च्टम केशवम। राम नारायनम। खृष्न दा मुदरिंवसुदेवं भरी स्रीधरम अधरम दुभिकावल्ल लवं जानगी नायकं। आप्षितम् थेशवं सत्यभा माधवं माधवं सेधरम् यारिदम् इंदिरामंदिरम् चेदसे सुन्दरम् देवगी नंदनम् नंदजम् संदजे सुन्दिरम् प्रिष्णवे जिष्णवे शांगिने चक्रिने रुख्विनी रादिने चानकी जाने वल्लवी वल्लभायाचितायात्मदे कमसवे गमसिदे वंशिदे ते नमाँ इंद प्रिष्णवे दूर विदेशों के वासी भी वैदिक धर्म अपनाते थे अपनी ही इच्छा से वे वैश्नवजन बन जाते थे धर्म कला और संस्कृत की जीवत अभी कहानी है साथ समंगर पार अभी तक उनकी आमिट निशानी है पूम नमो नारायनाया इस युग में स्री रामा अनचिका स्री पिरुम्बदोर में जन्म हुआ मा कांतिमती और पिता केशव यज्वी के घर में गुरु तिरुमर नंभी ने पहली ही दृष्टी में उसे पहचान लिया प्रामानुज को आदिसेश्र का रूप बताया बाल अवस्था में ही धारन वेदों का सबसार किया स्री गुरु तिरुमल नंभी ने रामायन का ज्ञान दिया स्री रामा रामे दिया रमे रामे मना रमे सर्वज्ञान संपूर्ण होने पर भी स्री रामानुज पांच गुरुओं के सिश्य बने स्वामी गोष्ठी पूर्ण उस समय के सर्वस्रेष्ठ गुरु थे उनको भगवत गीता के चर्म स्लोक और अस्टाक्री महामंत्र के रहस्यों का ज्यान था स्री रामानुज उनके सिश्य बनना चाहते थे मंत्र की सिक्षा इससे ही नहीं मिलती पहले आपने एक्षंता सिद्ध करो सब्त्रा बार गुरु ने मना किया पर रामानुज निराश या क्रोधित नहीं हुए हर बार उसी निष्ठा से तपस्या के साथ एक सव कोश चल कर स्री रंगम से गोश्ठी पुरम तक गुरु के पास आये आखर अठारवे बार गुरु मान गई है ज्यान की इतनी अध्भुत्प्यास इतनी नम्रता और सहन शीलता आज से तुम मेरे सिश्य हो तुम्हें गुप्त अस्टाक्षरी मंत्र सिखाने का समय आ गया है इससे ग्रहन करने की ख्षंता बहुत कम शिश्यों में होती है कैसा मंत्र यह है गुरुवर मनोस्वर्ख के द्वार खुल गए है रामान छड़ गई है मंदिर के सिखर पर हार जिग्ञासु के लिए मंत्र की घोश्णा की अब मंत्र हो गया सार्वजनिक हार सोशित पीडित वैश्टनों जनके कानों तक पहुंच गया यह क्या कर दिया तुमने मेरी आग्मिया को थोड़ा इतना बड़ा पाप किया तुमने अपने साथ मुझे भी नर्प किया आग में खीच गया फिर रामान छड़ बोले मंत्र को गुप्त न रखने का निरने सिर्फ मेरा था इसका पूरा दायित्व सिर्फ मेरा है अगर मैंने पाप किया है तो नरक की आग मुझे स्मिकार करे मेरे बरिदान से सब के लिए स्वग के द्वार खुलते हैं तो यही मेरा सही मार्ख है अगर मेरे इस काम से पुण्य का लाब है तो वे सिर्फ आचार आपको है आपकी ही पादुकाओं को सामने रखकर मैंने इस मंत्र की घोशना की थी पापका दायत वो खुण दे लिया और पुण्य का लाब मुझे प्रदान किया तुम्हारे जैसे शिश्य पाकर नहीं धन्य हो गया रामानजा गुरु ने निश्चय कर लिया कि उनकी आगर की सभी पीडियां रामानजी की शिश्य बनेंगी सारा विश्व हैतन उनका यही प्रेम का संदेश दिया नारायन के दर्शन को द्वार हुरदय का खोल दिया सोशित और दलित को भी प्रभुसेवा का मान दिया मंदिरों के द्वार खोले समता का संदेश दिया महिला उनको मान दिया पुरुष समान स्वामी ने मध्यकाल की दुर्णियती से अबला उनको मुक्त किया शुत्धाय मिध्याय परमात्मने सदेगरू परूपाय दिष्णवे सर्वजिष्णवे कर दो को साथ पहाड़ी छड़क पहुंचे मिलने को नारायन से रामानुजी ने सीव जुखाया धन्य हो गए दर्वन से रामानुजी के सिध्धान्तों पर धर्म प्रवंधन होता है इनकी पूजा विधिन यमन का अब धी तालन होता रामानुजा चार्जी ने स्यास्त्रों के आधार पर तै किया कि भगवान की दाई हाथ में चक्र होगा और बाई और सेंख भुजों पर नागा भरण चाती पर व्युह लक्ष्मी आभुशन होगा हर सुक्रवार अभिशेक होगा हफ्ते के तीन दिन मोहनी अलंकार किया जाएगा आनंद विमान पे सोने का कवर्च चड़ाया जाएगा तिरचानूर में होने वाला ब्रह्मोत्सव तिर्मला पहाड में होगा भक्त जन गोविंदा गोविंदा कहकर भगवान को आवाज देंगे बोल गोविंदा गोविंदा रामान जने तिर्मला को काल्यूग को वाइगन बना तिया को, ईमिदा गोह घूजर यूही आये नहीं हो तुम भगवन ने तुम्हें बुलाया है यह मंत्र अभी तुम दोहरावो भावन आवसर आया है ओम नमो नारायनाया मंत्र ब्रम्ह जपोगे तुम तो विग्ण सभी हट जायेंगे नारायन की किरपा से अब काम सभी बन जायेंगे ओम नमो नारायनाया ओम नमो नारायनाय undergraduate ओम नमो नारायनाозд तो नमा पुला राखिनावय तो दिव्यदेश है सारे जगतिके, विद्यमान यह चारों ओर, स्फूर्ति बने ये रामान जुकी भाई समता की भो। मांग है यही अब समता की हम रामान जिसे पाएंगे भर के मन के हर कोने में इसकी जोत जगाएंगे, इसका नाम सुनाएंगे आम नाम नारायना सर्वे जना सुखिनो भवंतु ओम शांति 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 उंचाई से रामान जुकी मूर्ती देती एक प्रेरणा समता का यह संदेश लेकर सारे जगत को अपना लेंगे, सब का सहयोग लेते चलें, आसमान तक बढ़ जाएंगे आदेश, सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास और सब का प्रयास के मूल मंतर पर चल रहा है सब का सब क्राएंगे इसको बोलो अडियो बोलो प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी तारिकरमस्थल से धीरे धीरे अब यग्यशाला की तरह प्रस्थान कर रहे हैं जगतगुरु रामानुजाचारे के मूर्ध के अनावरन के बाद अब एक बार फिर यग्यशाला प्रधानमंत्री पहुचेंगे और जहां पर बारह दिनों तक चलने वाले यग्य में वो आहुती भी देंगे इससे पहले की जो परंपरा थी वो ये थी विश्वक सेना की आहुती और उस आहुती को प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने देश के अमरित महोसों के लक्ष को समर्पित किया उन्होंने कहा कि 130 करोर देशवासियों के कल्याण और राष्ट्र निर्माण के संकल्प के लिए हम इसको समर्पित करते हैं और इस समय उपस्थित जन समुदाय से भी प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी मुलाकाद कर रहे हैं विशिष्ट जन यहाँ पर उपस्थित हैं आनेक विशिष्ट जन यहाँ पर इसकारिक्रम के साक्षी बनने के लिए इस प्रांगण में उपस्थित हैं और रामानुजाचारे जी के जीवन दर्शन से प्रेरणा लेते हुए जिस 3D प्रोजेक्शन कारिक्रम का यहाँ पर प्रदर्शन किया गया उसका समापन भी प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी के ही मूल, सिध्धान्त और इस पत्ष पर चलने के लिए प्रतिबद्ध सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विश्वास और सबका प्रयास से ही इस 3D शो का समापन हुआ और अनेक गणमादे व्यक्ति विशिष्ट आमंत्रित सदस से इस समय मंदिर प्रांगण में मौजूद हैं जिन से अभिवादन करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी अब कारिक्रमस्थल से प्रस्थान करने वाले हैं राष्ट निर्माण की जो परंपरा है और उसके प्रति जो प्रतिवध्धता है प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी की वो वही प्रतिवध्धता है जब हम कहते हैं कि तवदी आय कार्याय बद्धा कटियम मात्रिभूमी हम आपके समस्त कार्यों को करने के लिए और उसकी प्रतिपूर्थ के लिए आप हमें आशिरवाद दें तवदीयाय कार्याय बद्धा कटियम सुभाम आशिशम देहितत पूर्तये और साथ ही साथ चवराष्ट निर्माण के पत्थ पर समूचा राष्ट एक सो तीस करोड़ देश्वासियों का संकल्प और प्रध के सनातन मूल्यों का सर्रक्षण करते हुए भारत भारतियता का सर्रक्षण करते हुए भारत को विश्व में शीर स्थान पर पहुचाना और वही वह संकल्पना है जो कहती है परम वैभवम नेतु मेतत स्वराष्टम समर्था भवत्त वाशिशा ते भ्रिशम यानि कि हम सं सामर्थ्य हासिल हो यही कलपना साकार करने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगे हैं और वही प्रतिवध्धता है जो यह कहा जाता है को तुदी आये कार्याये बध्धा कटियम सुभा माशिशम देहितत पूर्थे समता की मूर्थिका आज अनावरण हुआ है श्रीराम जो कि हैदराबास से तकरीबन 40 किलो मीटर दूर है और यह पूरा का पूरा प्रांगर आने वाले वर्षों में आध्यात्मिक चेतना का केंदरबिंदु बनेगा जहां पर महान आचार संत समासुधारक रामानुजाचार ने सनातन संस्कृति के ततकालीन परिवेश की अने अन्ध विश्वासों और कुरुईतियों को समाप्त करते हुए समाज के प्रत्यक वर्ग को समाज के प्रत्यक वर्ण को समाज के प्रत्यक व्यक्ति को ईश्वर की आराधना और साथी साथ ईश्वर के भक्ति भाव में शर्णागत होकर मोक्ष प्राप्त करना और बंधन होने की प्रेरणा दी केवल संथ के रूप में ही नहीं दार्षनी की रूप में ही नहीं बलकि समाज को सामर्थवान बनाना और समाज को एकता और अखंडता के सूत्र में पिरोने का कारे भी रामा नुजाचारे जी ने किया एक हजार वर्ष पहले उनके दी गई दीक्षाएं और शिक्षाएं आज भी प्रासंगिक हैं और यह प्रक्रिया अनुवर्थ चलती रहेगी तब तक जब तक की विकास के अन्तिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को विकास के मुख्यधारा में शामिल नहीं किया जाता और इसी संकल्प की सिध्धि में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी अहरनिश लगे हुए हैं धर्मपरायन स्वरूप में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने यहां कारेक्रम में हिस्सा लिया इससे पहले आज एक्रिसेट में जाकर उन्होंने ज्यान विज्यान और अनुसं अधिको श्री रामानु जखना गुना गना जयत्व जंबिनरो प्रती गुंडे सधिकार परबानुक्षनौ।